हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? आई थिंक सभी अच्छे होंगे। स्वागत करती हूँ मैं आप सभी का अपने YouTube channel study with Deepa Saini में। गाइस, आज की जो आपकी क्लास रहेगी वो Economics से रिलेटेड है। Economics में आज हम पढ़ेंगे आपकी Poverty यानी गरीबी, ठीक है। तो गरीबी को पूरा डिटेल से करेंगे हम। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब my channel. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो।
गरीबी इंग्लिश में बोले Poverty. गरीबी है, गरीब किसे कहते हैं भाई? मेरे हिसाब में तो गरीब वो आदमी है जिसके पास रहने के लिए घर ना हो, खाने के लिए रोटी ना हो और पहनने के लिए कपड़े ना हो। ठीक है, क्या होगा गरीबी? क्या होती है गरीबी? वह सामाजिक या आर्थिक स्थिति जिसके अंतर्गत जब लोगों द्वारा अपनी मूलभूत आवश्यकताएँ, हमारी सबसे फर्स्ट आवश्यकता, नीड या प्रायोरिटी कह लो, हमें सबसे पहले क्या चाहिए? हमें सबसे पहले रोटी, कपड़ा और मकान चाहिए। उसके बाद हमारी सारी ज़रूरतें आती हैं। जब तक आपके पास ये तीनों चीज़ नहीं होती, आप किसी और चीज़ के बारे में सोच नहीं सकते। ठीक है, तो वह सामाजिक और आर्थिक स्थिति जिसके अंतर्गत हम अपनी मूलभूत आवश्यकताएँ जैसे रोटी, कपड़ा और मकान ये भी पूरी ना कर पाएँ तो उसे गरीबी कहते हैं। वह सामाजिक व आर्थिक स्थिति जिसके अंतर्गत हम अपनी मूलभूत आवश्यकताएँ, मूलभूत आवश्यकताएँ जैसे रोटी, कपड़ा और मकान को पूरा ना कर सकें तो उसे क्या कहते हैं? Poverty कहते हैं, गरीबी कहते हैं। ठीक है, भारत में गरीबी का सबसे पहले अध्ययन किसने किया? बी एस मिन्हास ने। भारत में गरीबी का, गरीबी का सर्वप्रथम अध्ययन यानी सबसे पहले अध्ययन किसने किया था गरीबी का, कि भाई कौन लोग गरीब हैं, तो बी एस मिन्हास ने, बी एस मिन्हा, मिन्हास ने भारत में सबसे पहले गरीबी का अध्ययन किया था। ठीक है, तो किसने किया सबसे पहले गरीबी का अध्ययन? बी एस मिन्हास जी ने। गरीबी क्या होती है? जब हम अपनी मूलभूत आवश्यकताएँ रोटी, कपड़ा और मकान जैसी छोटी मोटी आवश्यकताओं को भी पूरा ना कर पाए तो वो उसे कहते हैं गरीबी। गरीबी रेखा किसे कहते हैं? गरीबी रेखा हम कहते हैं ना, ये राज्य गरीबी रेखा से नीचे हैं, ये रेखा, ये राज्य आपके गरीबी रेखा से ऊपर हैं। तो गरीबी रेखा क्या होती है, ये लाइन क्या होती है, Poverty लाइन क्या होती है?
गरीबी को हम किसमें मापते हैं? गरीबी को हम अगर भारत की बात करें तो भारत में प्रतिदिन कैलोरी में, कि भाई प्रतिदिन कैलोरी के आधार पर मापा जाता है गरीबी को। भारत में प्रतिदिन, भारत में प्रतिदिन, प्रतिदिन यानी एक दिन में कितनी कैलोरी ले रहा है एक व्यक्ति, तो उस कैलोरी के आधार पर गरीबी को मापते हैं। कैलोरी के प्रतिदिन कैलोरी के आधार पर गरीबी को मापा जाता है भारत में, ठीक है। अब इसका क्या है, कितनी कैलोरी है? शहरों की बात करें तो शहरों में, शहरों में जो आपकी कैलोरी की बात करें तो इक्कीस सौ, इक्कीस सौ कैलोरी, के को कहते हैं कैलोरी, कैलोरी को केस में दिखाते हैं, तो इक्कीस सौ कैलोरी प्रति व्यक्ति प्रतिदिन, प्रति व्यक्ति प्रतिदिन। अगर आपकी भारत की पढ़ रहे हैं हम, प्रति व्यक्ति प्रतिदिन इक्कीस सौ कैलोरी है गरीबी रेखा वाली, ठीक है, शहरों में। बट बात करें गांव में, गांव में है आपकी चौबीस सौ कैलोरी, चौबीस सौ कैलोरी प्रति व्यक्ति प्रतिदिन, ठीक है, प्रति व्यक्ति प्रतिदिन। अगर कैलोरी में गरीबी रेखा को मापे, ये तब की बात है, कैलोरी में गरीबी रेखा को मापे ये जब की बात है, तो शहरों में है ये है इक्कीस सौ कैलोरी प्रति व्यक्ति प्रतिदिन, गांव में है चौबीस सौ कैलोरी प्रति व्यक्ति प्रतिदिन। अब खर्च के अनुसार यदि कोई माप मापे तो खर्च के अनुसार गरीबी को मापे तो कैसे आएगा? खर्च के अनुसार, ये कैलोरी के अनुसार था, खर्च के अनुसार अगर गरीबी को खर्च के अनुसार एक व्यक्ति को कितने रुपए मिलने चाहिए प्रतिदिन, तो खर्च के अनुसार कहें एक व्यक्ति को, यदि कोई भी व्यक्ति शहर में, शहर में तो है बत्तीस रुपये, शहर में है, सिटी में है आपके बत्तीस रुपये और गांव में है सत्ताईस, शहर में है बत्तीस रुपये प्रति व्यक्ति प्रतिदिन, प्रति व्यक्ति प्रतिदिन। बात करें अगर गांव की, गांव में है ये रुपए के मामले में कम है, सत्ताईस रुपये प्रति व्यक्ति प्रतिदिन, ठीक है। अगर रुपए के मामले में, अगर खर्च के आधार पर किसी व्यक्ति की गरीबी को मापा जाए तो ये डेटा है, कैलोरी में ये है, तो खर्च करता है तो वह क्या है, गरीब है। अगर बत्तीस रुपये प्रति व्यक्ति प्रतिदिन खर्च करता है शहर में तो वो गरीब है, और गांव में सत्ताईस रुपये। जबकि कैलोरी में तो इक्कीस सौ कैलोरी लेता है तो वो गरीब है, और गांव में चौबीस सौ कैलोरी लेता है तो वो गरीब है। अब गरीबी से संबंधित कई समितियां आई थी जिन्होंने अपनी अपनी डेफिनेशंस दी थी, अवधारणाएं दी थी। हमें उन समितियों को ज़्यादा डीपली नहीं पढ़ना है, बट हमें उन समितियों के नाम पता होने चाहिए। एग्जाम में आपका ऑप्शनल एग्जाम है भाई, टेट के एग्जाम में, ऑप्शनल एग्जाम में तो समितियों के नाम पूछे ही जा सकते हैं। तो गरीबी से कौन सी, गरीबी से संबंधित कौन कौन सी समितियां आई थी, तो एक थी आपकी D T Lakdawala, D T Lakdawala, ये क्या है? ये आपकी गरीबी से संबंधित, गरीबी से संबंधित, गरीबी से रिलेटेड आपकी समितियां हैं, गरीबी से संबंधित समितियां। डी टी लकड़वाला, याद रखना डी टी लकड़वाला वाला या वारा। नेक्स्ट आई थी हमारी सुरेश तेंदुलकर। अब इसे सचिन तेंदुलकर मत बना देना बस, सुरेश तेंदुलकर जो है, सुरेश तेंदुलकर, ठीक है, डी टी लकड़वाला और सुरेश तेंदुलकर जो समितियां थी वो आपकी गरीबी से संबंधित समिति थी। तीसरी आती है सी रंगराजन, तीसरी समिति थी सी रंगराजन। ज़्यादा डीपली में हम नहीं पढ़ेंगे, इतनी डीपली क्वेश्चन नहीं आता है। क्वेश्चन सिर्फ समितियों के नाम से आता है कि गरीबी से संबंधित, या एक समिति का नाम डाल देगा ये समितियां किससे संबंधित थी, ऑप्शन में आपका गरीबी भी होगा। तो याद रखना डी टी लकड़वाला, सुरेश तेंदुलकर और सी रंगराजन आपकी गरीबी से संबंधित समितियां थी। गरीबी हटाओ का नारा किस किसने दिया? गरीबी जो हटाओ का नारा दिया गया था, गरीबी हटाओ कौन सी पंचवर्षीय योजना में दिया गया था? पंचवर्षीय योजना पता है ना, जो पाँच साल के लिए हमारे देश के विकास से संबंधित योजनाएं होती हैं आपकी, वो होती है पंचवर्षीय योजना, ठीक है। तो जो गरीबी हटाओ का नारा, गरीबी हटाओ, गरीबी हटाओ नारा अगर बात करें, गरीबी हटाओ नारा, तो भाई ये किस पंचवर्षीय योजना में, पंचवर्षीय योजना अलग चैप्टर है, अलग कंसेप्ट है, अलग से करवाऊंगी। पंचवर्षीय योजना आपकी कौन सी थी इसमें? पांचवी पंचवर्षीय योजना कौन सी थी? पांचवी पंचवर्षीय योजना। पांचवी पंचवर्षीय योजना में गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था। पंचवर्षीय योजना में गरीबी हटाओ का नारा दिया दिया गया था। उन्नीस सौ चौहत्तर से उनासी में थी आपकी पांचवी पंचवर्षीय योजना। तो इस योजना में गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था। यह एग्जाम में क्वेश्चन आता है, गरीबी हटाओ का नारा कौन सी पंचवर्षीय योजना में दिया गया था? पांचवी, ठीक है। अब हम करेंगे टाइप ऑफ Poverty, यानी गरीबी के प्रकार। दो प्रकार की गरीबी डिफाइन की गई है, गरीबी के प्रकार, टाइप ऑफ Poverty. अगर बात करें कौन कौन सी Poverty होती है, एक तो होती है निरपेक्ष गरीबी, निरपेक्ष गरीबी, एक होती है सापेक्ष गरीबी, सापेक्ष गरीबी। अब निरपेक्ष गरीबी कौन सी और सापेक्ष गरीबी कौन सी? सिंपल सी बात है भाई, एक व्यक्ति है जिसके पास अपनी ज़रूरतें की चीज़ें नहीं है, ठीक है, उसके पास ज़रूरत की चीज़ें नहीं है, तो वो आपकी निरपेक्ष गरीबी है।
सापेक्ष गरीबी कौन सी होगी? एक आदमी है, लाख रुपया महीना कमाता है, ठीक है, और दूसरा आदमी है वो पचास हज़ार रुपये कमाता है। तो जो वो दूसरा आदमी है वो पहले आदमी की अपेक्षा थोड़ा गरीब है ना, तो इसमें जो गरीबी आती है वो इस प्रकार की आती है, सापेक्ष गरीबी। जब तुलना की जाती है, कंपैरिजन होता है, एक की इनकम एक लाख है, एक की पचास हज़ार है, तो पचास हज़ार वाला आपका एक लाख वाले से गरीब होता है। तो इसमें इस तरह की गरीबी आती है। डिफाइन करते हैं, इसमें क्या होगा? निरपेक्ष गरीबी में जब मनुष्य अपनी बुनियादी आवश्यकताएं जैसे भोजन, पीने का पानी, जैसे आपका स्वास्थ्य से रिलेटेड, जैसे सुविधाएं, जैसे शिक्षा, जब मनुष्य अपनी मूलभूत आवश्यकताएं जैसे भोजन, असली गरीबी तो यही है निरपेक्ष गरीबी, भोजन, स्वास्थ्य से संबंधित अपनी आवश्यकताएं, शिक्षा, आवास, पेयजल, ये हमारी ऐसी आवश्यकताएं हैं जो हमारे पास होनी ही चाहिए। ये नहीं होंगी तो हम अपने आप गरीब होंगे। सूचना, तो इन सब चीज़ों का जब अभाव होता है तो वो होती है निरपेक्ष गरीबी। अभाव होता है तो कौन सी गरीबी? निरपेक्ष गरीबी होती है। मान लो कोई व्यक्ति है शहर में रहता है, कोई व्यक्ति है शहर में रहता है, 2100 कैलोरी लेता है, 2100 कैलोरी यूज़ करता है खर्च, और इतनी कैलोरी भी वो खर्च नहीं कर पाता, यानी इतनी कैलोरी खर्च करने के भी उसके पास पैसे नहीं हैं, इतनी कैलोरी भी वो खर्च ना कर पाए, यानी खर्च में बात करें तो बत्तीस रुपये भी, बत्तीस रुपये भी खर्च नहीं कर पाए, ठीक है, बत्तीस रुपये भी अगर वो व्यक्ति खर्च नहीं कर पाए तो वो कौन सी गरीबी में आता है? निरपेक्ष गरीबी में। सिंपल सी बात है, गरीबी वाली असली डेफिनेशन तो यही है। जब व्यक्ति अपनी मूलभूत आवश्यकताएं, देखो रोटी, कपड़ा और मकान, शिक्षा, स्वास्थ्य संबंधी, पेयजल, सूचना का अभाव, ये सारी अपनी आवश्यकताएं नीड कंप्लीट ना कर पाए, पूरी ना कर पाए, या फिर कोई व्यक्ति 2100 कैलोरी यूज ना कर पाए, खर्च ना कर पाए, बत्तीस रुपये भी प्रतिदिन, एक दिन में बत्तीस रुपये भी खर्च ना कर पाए, तो वो है आपकी निरपेक्ष गरीबी। सापेक्ष गरीबी में क्या होगा? समाज, समाज और औसत व्यक्ति की, किसी व्यक्ति की उपभोग आय, उसकी संपत्ति का अभाव दूसरे व्यक्ति की तुलना में, किसी व्यक्ति के पास संपत्ति का अभाव, संपत्ति यानी भाई ये तो होता ही है ना, किसी के पास चार घर है, किसी के पास दो घर है, ठीक है, तो संपत्ति का अभाव दूसरे की तुलना में समाज में, सोसाइटीज में करते हैं ना लोग, अरे इसके पास तो इतना पैसा है, इसके पास तो इतना पैसा है, तो जो संपत्ति का अभाव हो गया किसी व्यक्ति का, ठीक है, और दूसरे व्यक्ति की तुलना में, दूसरे व्यक्ति की तुलना में तो ये होगी आपकी सापेक्ष गरीबी, ठीक है। इसमें क्या होता है, लोगों का जीवन स्तर निम्न हो जाता है, बस उनके पास होता सब कुछ है। जो ज़्यादा कमाता है वो हाई स्टैंडर्ड में जीवन जीता है, जो कम कमाता है वो बेचारा थोड़ा लो स्टैंडर्ड में जीवन जीता है। एग्जाम्पल मैंने समझाया भी था, एक आदमी है भाई एक लाख कमाता है, पहले नंबर वन आदमी एक लाख कमाता है, ठीक है। दूसरा आदमी पचास हज़ार कमाता है, एक ने एक लाख कमाए, दूसरे ने पचास हज़ार कमाए। ये अपना खर्चा एक लाख के अकॉर्डिंग करेगा, ये अपना खर्चा पचास हज़ार के अकॉर्डिंग करेगा। ये जो पचास हज़ार वाला है वो एक लाख से क्या है, गरीब है। जो पचास हज़ार वाला है एक लाख से क्या है, गरीब है। तो इस प्रकार की जो गरीबी होती है उसे कहते हैं सापेक्ष गरीबी, ठीक है, समझ गए ना, उसे क्या कहेंगे, सापेक्ष गरीबी। अब बात करें गरीबी का कारण क्या होता है। भाई गरीबी का कारण क्या है, क्यों है गरीबी, खत्म कर दो ना इसको, सबको इक्वली कर दो, जिसके पास ज़्यादा पैसा उसको कम वाले को दे दो, खत्म हो जाए कहानी, सबके पास इक्वल पैसा होगा, सब कोई भी गरीब नहीं रहेगा। तो गरीबी का कारण क्या है, सबसे नंबर वन कारण है हमारे भारत में गरीबी का कृषि पर निर्भरता, कृषि पर निर्भरता, ठीक है, क्योंकि भारत में आपको सबको पता है मानसून आता है, वर्षा आती है, तो कई खेत तो ऐसे हैं जो पूरी तरह बारिश पर निर्भर है, और कई साल तो ऐसे होते हैं, कई बार तो मानसून आपका आया और बारिश आपकी पचास प्रतिशत करके गया, तो ऐसे में कई फसलें आपकी सूखे की चपेट में चली गई, तो किसान मर गए ना, उन्होंने अपना पैसा लगाया, टाइम किया, इतना लंबा टाइम गुजारा, उस खेत में काम किया, तो उनकी मजदूरी ख़त्म, उनका पैसा ख़त्म, उनका टाइम ख़त्म। तो ये क्या है, कृषि पर निर्भरता। जो लोग कृषि पर निर्भर रहते हैं वो भी आपके गरीबी रेखा में काफ़ी लोग आते हैं ऐसे जो कृषि पर निर्भर हैं। दूसरा आता है रोजगार के अवसरों का अभाव। सिंपल सी बात है भाई, रोजगारों के अवसरों का अभाव। अगर आपके पास, आप वेल एजुकेटेड हो, काफ़ी पढ़े लिखे हो और टैलेंटेड भी हो, फिर भी आपको जॉब ना मिले तो आ, क्या होगा, आपके पास रोजगार नहीं होगा, तो आप भी तो एक किस्म से गरीब हो ना। तो रोजगार ही नहीं होंगे, काम ही नहीं होगा, तो लोग क्या करेंगे, ठीक है। तो मजदूर को, अगर कोई मजदूर है उसे काम ही ना मिले तो वो तो भूखा ही मरेगा, काम मिलेगा तो वो काम करेगा, फिर उसे मजदूरी मिलेगी तब वो खाएगा। तो रोजगार के अवसरों का अभाव भी गरीबी का प्रमुख कारण है। नेक्स्ट आता है अपर्याप्त बुनियादी ढांचा। अपर्याप्त बुनियादी ढांचा। अपर्याप्त बुनियादी ढांचा मतलब जो हमारी शिक्षा है, एजुकेशन है, जो हमारी हेल्थ से रिलेटेड पॉलिसियां हैं, ये जो हमारा स्वास्थ्य है, इसका बुनियादी ढांचा, इन सब की बात करें तो काफ़ी कुछ बदल गया है। हाँ, सुधार हुए हैं, बट अगर जॉब से रिलेटेड बातें करें तो आज भी एजुकेशन में काफ़ी सुधार होने बाकी हैं, आपके हेल्थ से रिलेटेड चीज़ों में भी काफ़ी सुधार होने बाकी हैं। तो ये चीज़ें भी, अपर्याप्त बुनियादी ढांचा भी शिक्षा और स्वास्थ्य का गरीबी का कारण है।
नेक्स्ट पॉइंट हमारा आता है गरीबी के कारण में भूमि सुधार की आवश्यकता या भूमि सुधार की असफलता। जो भूमि सुधार है, भूमि सुधार की असफलता ये कैसे है भाई गरीबी का कारण? जो गरीब किसान है वो तो बेचारे अपनी फसल बोएंगे ही। अब जो गरीब है उसके पास ऐसा तो नहीं होगा दस पंद्रह किले हैं उसके पास, कई तो ऐसे भी होते हैं जिनके पास खुद की ज़मीन नहीं होती और उगाई पर लेकर बोते हैं, यानी दूसरे की ज़मीन को पट्टे पर कहते हैं, जिसे पट्टे पर लेकर बोना, ऐसे बोते हैं। तो जब ऐसे एरिया जब कोई पट्टे पे ज़मीन लेता तो वो क्यों छोड़ेगा ज़मीन को, वो तो कंटिन्यू उसमें फसलें बोएगा ही, क्योंकि ताकि वो मुनाफा कमाए, क्योंकि उसे आगे भी तो देना होता है। तो भूमि सुधार की असफलता, जो भूमि सुधार है, भूमि सुधार कब होगा? कुछ कुछ टाइम के लिए भूमि छोड़ी भी जानी चाहिए, उसकी जांच भी होनी चाहिए, सारी चीज़ें होनी चाहिए ताकि आपकी फसलें अच्छी हों। तो जो भूमि सुधार की है ये असफलता भी काफ़ी हद तक हमारे देश में गरीबी का कारण करती बनती है, क्योंकि भाई अगर ये नहीं होगा तो फसलें अच्छी नहीं होती, फिर जो किसान है वो बेचारा डे बाय डे गरीब ही होता जाता है और Poverty बढ़ती जाती है हमारे इंडिया में। दूसरा है बढ़ती जनसंख्या, ये तो सबको ही पता है, जनसंख्या लगातार बढ़ती जा रही है और बढ़ती जनसंख्या के कारण रोजगार के अवसर लगातार कम हो रहे हैं, या हमारी आय, आय भी हमारी कम हो रही है, रोजगार नहीं मिलेगी, जॉब नहीं मिलेगी तो इनकम कहाँ से आएगी, ठीक है। तो ये थे आपके गरीबी के कारण कौन कौन से, कृषि पर निर्भरता, रोजगार के अवसरों का अभाव, अपर्याप्त बुनियादी ढांचा, शिक्षा और स्वास्थ्य से संबंधित, भूमि सुधार की असफलता और बढ़ती जनसंख्या और आय कम। तो ये थी आपकी गरीबी। छोटा सा टॉपिक था इसलिए मैंने इसी क्लास में से कंप्लीट करा दिया है।
तो कैसी लगी भाई आप सभी को वीडियो आज की? अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक कर दो, ज़बरदस्ती नहीं है, ठीक है। शेयर कर दो और सब्सक्राइब कर लो मेरे चैनल को फ्यूचर में ऐसी ही वीडियो लेने के लिए। तो फिर मिलेंगे, तब तक के लिए आप मेरी वीडियोस देखते रहिए और विजिट करते रहिए मेरे चैनल पर। Okay, have a nice day.